स्वागत है सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छी वीडियो लेकर आया हूँ। आज के इस युग के अंदर हर व्यक्ति अपना कैरियर बनाना चाहता है और उस कैरियर में उसके सामने बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। टीचिंग भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, इसीलिए आप टीचिंग फील्ड में अगर जाना चाहते हैं तो Special B.Ed करके आप टीचिंग लाइन में जा सकते हैं। देखिए, एक नॉर्मल B.Ed होती है और एक हमारी Special B.Ed होती है। Special B.Ed किन के लिए होती है? जो बच्चे दिव्यांग होते हैं, जो बच्चे हैंडीकैप होते हैं या डिसेबल चिल्ड्रन होते हैं, उनके लिए अलग से B.Ed कराई जाती है, उसको बोलते हैं Special B.Ed। आज के इस युग के अंदर Special B.Ed की बहुत ज़्यादा डिमांड है। आप Special B.Ed करके अपने जीवन को, अपने कैरियर को एक नई दिशा दे सकते हैं। इस वीडियो के अंदर आज हम ये सब डिस्कस करने वाले हैं, Special B.Ed क्या होती है और नॉर्मल B.Ed और Special B.Ed के अंदर क्या अंतर होता है, कहाँ से आप Special B.Ed कर सकते हैं और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ Special B.Ed के अंदर क्या होती हैं, कितनी होती हैं, आज इस वीडियो के अंदर ये सब डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो के साथ बने रहिए। तो देखिए, चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो, Special B.Ed क्या है।
Special B.Ed नौकरी ही नौकरी, B.Ed और Special B.Ed में अन्तर। तो आज हम इस वीडियो के अंदर ये सब डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले देख लेते हैं Special B.Ed क्या है। B.Ed स्पेशल किसी भी स्ट्रीम के अंदर, चाहे आप आर्ट्स का बच्चा है, चाहे साइंस के बच्चे हों, चाहे कॉमर्स के, आपके जो ग्रेजुएशन होती है उसके अंदर 50% मार्क्स होने चाहिए और आप मेरिट बेस पर अपना एडमिशन ले सकते हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटियाँ, बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जो मेरिट बेस पे एडमिशन देते हैं और कुछ अच्छे कॉलेज या अच्छी यूनिवर्सिटियाँ ऐसी हैं जो एंट्रेंस कराती हैं और एंट्रेंस के अंदर आपकी जितनी परसेंटेज आती है उसके बेस पे आपका एडमिशन Special B.Ed के अंदर होता है। अब Special B.Ed क्या है? जैसे हमारे दिव्यांग बच्चे होते हैं जो मानसिक रूप से मंद होते हैं, जो स्लो लर्नर होते हैं, उनको पढ़ाने के लिए, उनको एक सही दिशा दिखाने के लिए, उनको समाज का एक अच्छा नागरिक बनाने का प्रयास करने के लिए Special B.Ed कराई जाती है, ताकि साथी या कोई भी विद्यार्थी Special B.Ed करके उन बच्चों की देखभाल कर सके, उन बच्चों को आगे एक धारा के अंदर जोड़ने का काम कर सके। तो Special B.Ed यानी जो दिव्यांग चिल्ड्रन होते हैं, दिव्या-, दिव्यांग जो बच्चे होते हैं, उनको पढ़ाने के लिए किया जाने वाला एक कोर्स होता है जो 2 साल का होता है और बहुत जगह पे ये ईयरली या फिर सेमेस्टर वाइज होता है। उसके बाद B.Ed क्या है?
देखिए, जो Special B.Ed और B.Ed में क्या अंतर है। जो Special B.Ed होती है वो है जो दिव्यांग बच्चे होते हैं उनको पढ़ाने के लिए, और जो B.Ed होती है ये नॉर्मल B.Ed जैसे हम और आप कर लेते हैं ये होती है, जिसमें हम नॉर्मल बच्चों को पढ़ाते हैं क्लासरूम के अंदर। तो B.Ed और Special B.Ed के अंदर अंतर क्या है ये हम आगे देखने वाले भी हैं। अब दोनों के अंदर अगर अंतर की बात की जाए, जो B.Ed होती है उसका जो पाठ्यक्रम होता है वो बहुत बड़े लेवल पर होता है और एक व्यक्ति को कुशल बनाना होता है, यानी B.Ed के अंदर कुछ कौशल होते हैं, कुछ स्किल्स होती हैं और वो स्किल विद्यार्थियों के अंदर डालनी होती है ताकि वो जाकर स्कूल्स के अंदर अपने बच्चों को, जो बच्चों को पढ़ाना है उन बच्चों को एक सही दिशा दिखा सके। तो Special B.Ed क्या होती है, विशेष शिक्षा में विशेषज्ञता प्राप्त होती है, कौशल के साथ साथ व्यक्ति को सक्षम बनाना, विशेष तकनीक सिखाना और नए नए तरीकों से परिचित कराना। अब देखिए, मान लो जैसे एक नॉर्मल चिल्ड्रन होता है, आप उसको आसानी से हैंडल कर लेते हैं क्लासरूम के अंदर, लेकिन अगर वहीं पर एक अब नॉर्मल चिल्ड्रन है तो उसको कैसे हैंडल करना है, उस टेक्निक को सिखाना, उन तरीकों को सिखाना, वो सब Special B.Ed के अंदर आता है। उनको कौशल के साथ साथ सक्षम भी बनाना होता है और विशेषज्ञता उनको हासिल करनी होती है। बहुत बच्चे ऐसे होते हैं अब नॉर्मल होंगे और वो बच्चे शरारती हो सकते हैं, वो बच्चे स्लो लर्नर हो सकते हैं। तो एक अध्यापक के अंदर क्या-क्या गुण होने चाहिए, Special B.Ed के अंदर लगभग वो सब चीज़ें सिखाई जाती हैं। अब जो वो अब नॉर्मल चिल्ड्रन होते हैं वो बेचारे गूंगे हो सकते हैं, बहरे हो सकते हैं, अंधे आँख से न दिखाई ना दे ऐसे हो सकते हैं, मानसिक रूप से विकलांग हो सकते हैं। ऐसे बच्चों की मदद करने के लिए, ऐसे बच्चों को पढ़ाने के लिए Special B.Ed का प्रावधान रखा गया है ताकि नए दृष्टिकोण का विकास किया जा सके। उसके बाद अगर हम देखते हैं Special B.Ed के लाभ, तो Special B.Ed के क्या लाभ हैं। देखिए, Special B.Ed के अगर लाभ की बात की जाए तो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं उनको पढ़ाना, नौकरी के बहुत ज़्यादा अवसर Special B.Ed के अंदर होते हैं, सम्मानजनक पेशा है और एमएड करने का भी आपका रास्ता खुल जाता है। यानी आप अगर B.Ed करते हैं तो B.Ed करने के बाद आप Special B.Ed करने के बाद या B.Ed नॉर्मल करने के बाद में आपका एमएड करने का रास्ता खुल जाता है और आप असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट तक भी जा सकते हैं। यानी इससे क्या होता है, हमारा जो कैरियर होता है उसको ग्रोथ मिलती है। उसके बाद B.Ed की डिग्री की जो यानी Special B.Ed है, इसकी डिग्री की भारी डिमांड है, बहुत ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि आज अगर किसी बड़े घर के अंदर भी अब नॉर्मल चिल्ड्रन हो जाते हैं तो वो भी स्पेशल केयर के लिए Special B.Ed के किए हुए जो भी कैंडिडेट होते हैं उनको अपने घर में अपॉइंट कर सकते हैं, पर्सनली भी कर सकते हैं, प्राइवेट स्कूल्स भी होते हैं और गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। अब Special B.Ed के अगर लाभ आपने देखे हैं तो Special B.Ed के बाद में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या-क्या हैं वो एक बार देख लेते हैं। देखिए, Special B.Ed करने के बाद आप कैरियर काउंसलर बन सकते हैं। Special B.Ed करने के बाद आप इंडिविजुअल हेल्प कर सकते हैं। Special B.Ed करने के बाद आप न्यूज़ और मीडिया के अंदर जा सकते हैं, राइटर बन सकते हैं, डेवलपर बन सकते हैं, प्राइमरी टीचर बन सकते हैं। B.Ed स्पेशल कैंडिडेट जो होंगे वो एक सामान्य टीचर की तरह भी पढ़ा सकेंगे, यानी जैसे नॉर्मल जो B.Ed होती है और जो Special B.Ed होती है, तो Special B.Ed के कैंडिडेट को अब नॉर्मल स्कूल्स के अंदर भी टीचर के लिए अप्लाई करने का अवसर दे दिया गया है। और ये अवसर किसने दिया है? कैट ने, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल। इसने अब हाल ही में ये निर्णय लिया है कि जो Special B.Ed करते हैं उनको भी B.Ed की तरह जो सामान्य टीचर होते हैं वो सामान्य टीचर की तरह अब पढ़ा सकेंगे, गवर्नमेंट जॉब पा सकेंगे। तो यानी क्या है, Special B.Ed करने के बाद में अब हमारे सामने दो ऑप्शन आ जाते हैं। हम अब नॉर्मल चिल्ड्रन को भी पढ़ा सकते हैं और जो नॉर्मल चिल्ड्रन होते हैं उनको भी पढ़ा सकते हैं। बस Special B.Ed के साथ में क्या होना चाहिए, एक तो धैर्य, दूसरा सिखाने के लिए संगीत और कला का प्रयोग किया जाता है, सीखने की प्रक्रिया को आसान बनाया जाता है, जानकारी जो भी इंफॉर्मेशन होती है Special B.Ed के अंदर टुकड़ों टुकड़ों में बांटकर दी जाती है, दृश्य श्रव्य विधियों का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, कक्षा को व्यवस्थित करना और ध्यान भटकाने वाले जो तत्व होते हैं उनको दूर करना Special B.Ed के अंदर बताया जाता है। एक अच्छा श्रोता कैसे बनना है Special B.Ed के अंदर बताया जाता है। तो ये था प्रिय साथियों आप लोगों के लिए B.Ed और Special B.Ed में क्या अंतर है, Special B.Ed करने से आपको जॉब की जो अपॉर्चुनिटी है आपके लिए क्या हो सकती है। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thank you.